सबको को जय मसीह। हम धन्यवाद देते हैं परमेश्वर को, परमेश्वर के आशीष अनुग्रह के लिए कि परमेश्वर ने हम सबों को इस रीति से बनाया कि हम सब एक साथ में आकर परमेश्वर को जय जयकार कर सकते हैं। हम जानते हैं कि परमेश्वर ने आप सबों को विशेष रूप से चुना है कि परमेश्वर के पैगाम आप सुन सकें और परमेश्वर के पैगाम को, परमेश्वर के अनुग्रह और आशीष को समझकर इस गवाही को हम सब दूसरे के पास भी सजा कर सके। हम धन्यवादी हैं कि आज के दिन परमेश्वर ने हमको चुना है कि हम आपके आ, साथ होकर परमेश्वर का वचन हम एक दूसरे से बांट सकें और परमेश्वर की अगुवाई में निरंतर बढ़ सके। आइए हम सब छोटी सी दुआ करेंगे और फिर से परमेश्वर की अगुवाई में हम सब आगे बढ़ेंगे। परमेश्वर, हम आपको धन्यवाद देते हैं आपके आशीष अनुग्रह के लिए। हम सबों पर आपका आशीष हो सके। होने दे कि जिस तरह से हम लोग आप आज आपके वचन को हम लोग एक दूसरे के साथ में साझा करेंगे, जांचेंगे, परखेंगे प्रभु, उस पर आपका आशीष हो सके और आपका पवित्र आत्मा का अगुवाई हो सके। छोटी सी विनती यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन। आज जो बातें हम करने वाले हैं और हम खास तौर से इसी तरह से बातें करेंगे कि हमारे जीवन में जो है चॉइसेस होती है, हमारे जीवन में चुनने की शक्ति होता है। परमेश्वर जो है हमारे जीवन में हर चीज चुनने की शक्ति दिया है और हम उसको चुन सकते हैं। क्योंकि परमेश्वर ने इस संसार में जब आदम और हवा की सृष्टि की तो परमेश्वर ने उन सबों को भी परमेश्वर ने फ्रीडम ऑफ चॉइस दिया था, चुनने की शक्ति दी थी और उन लोगों ने चुना। हम जानते हैं और आप भी जानते हैं इस कहानी को कि परमेश्वर ने जब आदम की बगीचा को बनाया था तो परमेश्वर ने हूबहू जिस तरह से स्वर्ग का ढांचा में उसको बनाया था, वहां पर न पाप था न कुछ ऐसा चीज था जिससे परमेश्वर न खुश रहे, बल्कि परमेश्वर ने उस चीजों को बनाकर परमेश्वर बहुत खुश था और वहां पर अपने ही इमेज में, अपने ही स्वरूप में परमेश्वर ने आदम को बनाया और उसकी संगनी हवा को दिया कि वो दोनों जन उस बगीचे में जीवन यापन कर सके और परमेश्वर का गुणगान कर सके। लेकिन ऐसा घटना घटा जिस रीति से परमेश्वर ने इस चीजों को बनाया, लेकिन परमेश्वर के विरुद्ध में जब शैतान खड़ा हुआ तो शैतान ने उस बगीचे में जो सादगी थी, जो उस बगीचे में जो पवित्रता था, उसको भंग करने में सफल रहा। जब परमेश्वर ने बोला कि आपको इस फल को नहीं खाना है, वहां पर परमेश्वर ने चॉइस दिया था। परमेश्वर ने चॉइस दिया था, यदि तुम इस फल को खाओगे तो मरोगे और यदि फल को ना खाओगे तो तुमको अनंत जीवन मिलेगा।
यानी उसमें परमेश्वर के आज्ञा भी छिपा था, यानी वहाँ पर ये चॉइस था, ये चुनने की शक्ति परमेश्वर दिया था कि हम किसके तरफ रह सकते हैं। आज हमारे और आपके जीवन में पल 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 हर कदम पर हम लोग अपने चॉइस और चुनते हैं, चुनते हैं और निर्णय लेते हैं कि हमको क्या करना है, नहीं करना है। आइए हम सब एक वचन पढ़ेंगे और उसके बाद में हम लोग आगे बढ़ेंगे। हमारे साथ में आप लोग यहोशू का पुस्तक निकालिए, बाइबल हमारे साथ में आप लोग खोलेंगे। यहोशू का पुस्तक उसका हम 24 अध्याय 24 उसका 15 पढ़ेंगे। इसमें कहा है कि यदि यहोवा की सेवा करनी तुम्हें बुरी लगे तो आज तू चुन लो कि तुम किसकी सेवा करोगे, चाहे उन देवताओं की जिनकी सेवा तुम्हारे पुरखा महानंद के उस पार करते थे, और चाहे एमोरियों के देवताओं को सेवा करो जिसे देश में तुम रहते हो, परंतु मैं तो अपने घराने समेत यहोवा की ही सेवा नित्य करूँगा। यहाँ पर देखिए ये जोशुआ है, ये बहुत पुराना हो गया है। जोशुआ जो है, यहोशू जो है, एकदम बूढ़े हो गए हैं, और इनके बूढ़े होने के बाद में ये बहुत ही चीजों को जो उनके सामने जो इजरायली करते थे उनको देखकर ये बहुत कुड़कुड़ाते हैं। इनको ऐसा लगा कि हम क्या करें, लेकिन सबको वो एक साथ में इकट्ठे करते हैं, सबको बुलाते हैं, जो बूढ़े हैं, बुजुर्ग हैं, जवान हैं, लड़का है और लड़की है, जितने कोई था सबको इकट्ठा करते हैं। और खास तौर से जो इजराइल में जो लीडर थे, जो अगुए थे, उन लोगों को बुलाते हैं और कहते हैं आपको यहोवा की सेवा करनी बुरी लगे तो आज तू चुन लो, आज ही चुनने की जरूरत है। यदि तुमको लगे कि परमेश्वर का कार्य करना, परमेश्वर की सेवा करना, परमेश्वर पर विश्वास करना यदि तुमको बुरा लगता हो तो आज तुमको चुनने की जरूरत है। आज हमको और आपको चुनने की जरूरत है। यदि परमेश्वर के संगति में हैं और परमेश्वर के संगति में कुछ नहीं होता है, परमेश्वर के संगति में हम हैं और परमेश्वर के साथ साथ चलते हैं और हमको समझ नहीं आता है, लेकिन ये भी है परमेश्वर बोलता है कि आज चुन लो कि तुम किसकी सेवा करोगे, चाहे उन देवताओं को जिन्हें सेवा तुम्हारे पुरखा महानंद करते थे, उन देवताओं को जो तुम्हारे बाप दादा करते थे, जो उस देवताओं को जो तुम्हारे बाप दादाओं को बाप दादा उसका सेवा करते थे।
और चाहे अमोरियों के देवताओं की सेवा करो जिसके दूस में तुम रहते हो, परंतु तू अपने घराने समेत, लेकिन मैं अपने घराने समेत मैं यहोवा को ही सेवा नित्य करूंगा। तुम किसी को चुनो, हमको मतलब नहीं है। आज तुमको निर्णय करना है, इसलिए मैं तुमको बुलाया हूं कि आज तुमको निर्णय करना है कि तुम किसको चुनोगे। इस संसार में जब हम देखते हैं कि अलेक्जेंडर जो था इस संसार, इस पूरे संसार को जीता, लेकिन जब जीतने के बाद में वो सोचा कि मैं बहुत अच्छा हूं, उसके अंदर में घमंड आई और उसके बाद में उसको परमेश्वर ने जिस तरह से दंडित किया, थोड़ा सा बीमार हुआ और अलेक्जेंडर जो है वो चल बसे। लेकिन यहां पर जब हम लोग पढ़ते हैं और यहां पर, अ, जब हम देखते हैं कि बाइबल बोलता है कि आज ये निर्णय लेने की जरूरत है कि हम किसकी सेवा करेंगे। हम पाप की सेवा करेंगे कि हम परमेश्वर की सेवा करेंगे? हम परमेश्वर की सेवा करेंगे कि हम शैतान की सेवा करेंगे? हम परमेश्वर के संगति में रहेंगे कि इस देवी देवता जो हमारे सामने रखी जाती है उसकी सेवा करेंगे? हम झूठ की सेवा करेंगे कि हम सच्चाई पर चलेंगे? ये हमारे और आपको आज चुनने की जरूरत है, क्योंकि आज इस दुनिया में जहां पर हम रहते हैं ये सबसे बड़ा चुनौती है कि हम, लेकिन यीशु जो है बोलता है, वही यीशु जो परमेश्वर के संगति में चला, वही यीशु जो इजरायलियों के संग संग रहा, आज जो है वो पूछता है, क्योंकि उस समय जो इजरायली थे अपने ही भोग विलास में, अपने ही क्रिया और अपने ही कर्म में, अपने कार्यों से परमेश्वर को छोड़ दिए थे और वो दूसरे देवी देवता और अपने भोग विलास में फंसकर दूसरे देवी देवता, पराये देवी देवताओं के पीछे हो लिए थे। आज भी हम लोग जो हैं परमेश्वर को हम जानते हैं कि परमेश्वर ने इस सृष्टि को बनाया, हम जानते हैं कि परमेश्वर ने इस सृष्टि की रचना की, हम जानते हैं कि परमेश्वर ने हमको और आपको बनाया, हम जानते हैं कि परमेश्वर ने श्वास देता है, हम जानते हैं कि परमेश्वर ने धूप देता है, हम जानते हैं कि परमेश्वर ने बादल छाता है, हम जानते हैं कि परमेश्वर ने पानी देता है, हम जानते हैं कि परमेश्वर ने वर्षा देता है। लेकिन तब पर भी हमने जो अपने हाथों से मूर्ति बनाए हैं, जो अपने हाथों से हम संरचना किए हैं, जो एक मिट्टी का मूर्त बनाए हैं, हम उसके पीछे हो लेते हैं और उसके पीछे चलते हैं और अपने आप को उसके पीछे लेकर चलते हैं और हम नाना प्रकार की बुराइयों में फंसते हैं।
आज परमेश्वर बोलता है कि चुन लो, क्योंकि जिस समय आदम और हवा थे, परमेश्वर ने बोला कि हाँ हम इस चीजों को दे रहे हैं, आज जो है इसको जब खाओगे तो मरोगे, जब खाओगे तो इसको मरोगे, क्योंकि जिस दिन तुम खाओगे तुम्हारे अंदर भूले भ-, भले और बुरे के ज्ञान होगा। लेकिन उस समय भी क्योंकि परमेश्वर ने आ, चुनने की शक्ति दी थी और इसलिए आदम और हवा ने ऐसा चुनाव किया जो हमेशा हमेशा को हमेशा हमेशा के लिए परमेश्वर से दूर कर दिया। और आज उसी के वजह से हम नहीं बल्कि इस संसार में जितने कोई भी पैदा लेता है वो पाप में ही पैदा लेता है और पाप में ही मरता है, क्योंकि उसी के वजह से प्रभु यीशु मसीह ने इस संसार में आया और आने के बाद में हमारे और आपके साथ रहा, हमारे और आपके लिए कोड़े खाया, हमारे और आपके लिए उन्होंने बेइज्जती सहा, हमारे और आप। परमेश्वर जानता था कि जब हम तक इस संसार में ना आए, जब तक से हम अपने लहू ना बहाएं तो पाप का क्षमा नहीं है। परमेश्वर ने बड़ी योजना के साथ में, परमेश्वर जिस समय की रचना कर रहा था, जब हमको और आपको बना रहा था, उस समय परमेश्वर की योजना था कि जिस समय आदम और हवा को जो हम चुनने की शक्ति दे रहे हैं, और जिस समय ये लोग गलत चुनेंगे, गलत इनका चुनना होगा, गलत चुनाव होगा, तो हमको आना होगा। उसी समय से परमेश्वर का प्लान, जो योजना जो है तैयार था। और जब आदम और हवा ने अपने ही, आ, चुनाव किए, अपने तरीके से चले, तो प्रभु यीशु मसीह को परमेश्वर बोलता है, प्रभु यीशु मसीह कहता है कि मैं ही सिर्फ, मैं ही जीवन, आ, का मार्ग हूं। प्रभु यीशु मसीह बोलता है कि मैं ही जीवन के मार्ग हूं, मैं अपने पिता के पास जाता हूं। यूहन्ना चौदह का एक से तीन बोलता है कि मैं अपने पिता के पास जाता हूं और जाने के बाद में वहां जगह तैयार करूंगा, और जब जगह तैयार होगा तो मैं फिर से तुमको लेने के लिए आऊंगा। लेकिन इसमें कंडीशन है, बोलता है कि मैं उन लोगों को लेने के लिए आऊंगा जो हमारी बाट जो होते हैं, जो हमको चुने हैं। और आज इसलिए बोलता है, यीशु बोलता है कि मैं तो अपने घराने समेत मैं परमेश्वर की ही सेवा करूंगा, हम परमेश्वर की ही सेवा करूंगा। आज तुमको और हमको चुनने की जरूरत है, आपको और हमको चुनने की जरूरत है, क्योंकि ये आज परमेश्वर पूछ रहा है कि तुम किसकी सेवा करोगे। तुम उस देवी, उस देवी और उस देवताओं को, उस मूर्ति को तुम सेवा करोगे जो तुम्हारे दिन प्रतिदिन रखा जाता है।
तुम उसका सेवा करोगे जो तुम्हारे अगल बगल, तुम्हारे आस पड़ोस के लोग करते हैं। जो यीशु बोलता है, मैं तो परमेश्वर को जानता हूँ, वही परमेश्वर जो लाल समुद्र को दो भागों में बटा, मैं उस परमेश्वर को जानता हूँ जो लाल समुद्र, जो उस चट्टान से पानी निकाला, मैं उस परमेश्वर को जानता हूँ कि जो उसने मना गिरा, मैं उस परमेश्वर को जानता हूँ कि जब इस्राएली ने उससे मांस मांगा तो परमेश्वर ने मांस भी दिया। हम उस परमेश्वर को जानता हूँ जिसने निरंतर हमारे जूती को भी नहीं फटने दिया। मैं उसकी सेवा करूँगा। आज चुनने की जरूरत है, आज चुनने की जरूरत है, क्योंकि इस संसार में हम लोग दो मास्टर की सेवा नहीं कर सकते। हम इस संसार में दो मालिक का सेवा नहीं कर सकते। हम सबों को चुनना है, आज चुनना है कि हम शैतान को सेवा करेंगे कि हम प्रभु यीशु मसीह का सेवा करेंगे। हम परमेश्वर की तरफ रहेंगे कि शैतान की तरफ रहेंगे। हम स्वर्ग जाएँगे कि नरक जाएँगे। हमको ये, ये चुनाव करना है कि हम यहीं रहेंगे कि परमेश्वर की राज में जाएँगे। ये चुनाव करने की जरूरत है। है दो ही रास्ता है जो परमेश्वर की तरफ लेके जाता है। ये दो ही रास्ता है, क्योंकि आज हमको और आपको चुनने की जरूरत है कि हम किसको चुने। आज हम इस पृथ्वी पर रहकर इस पृथ्वी पर ही सेवा करना चाहते हैं कि हम उस राज्य को चुनना चाहेंगे जो परमेश्वर हमारे और आपके लिए तैयार किया है। जब प्रभु यीशु मसीह का स्वर्गारोहण हो रहा था, जब प्रभु यीशु मसीह का स्वर्ग, हम प्रेरित क्रिया उसका एक अध्याय जब हम पढ़ते हैं तो उसमें लिखा गया है, जब प्रभु यीशु मसीह का स्वर्गारोहण हो, स्वर्गारोहण हो रहा था, जब परमेश्वर को ऊपर उठाया गया, वहां पर स्वर्गदूत आए और बोले कि जिस तरह से प्रभु यीशु मसीह जा रहा है उसी तरह से बहुत जल्दी आएगा, बहुत जल्दी आएगा। और इसलिए आएगा कि जो उस पर विश्वास करते हैं, जो उसके साथ चलते हैं, जो उस पर भरोसा रखते हैं, जो उसको हम जानते हैं कि प्रभु यीशु मसीह बहुत जल्दी आने वाला है। हम जानते हैं कि प्रभु यीशु मसीह जल्दी आने वाला है। प्रभु यीशु मसीह कहता है कि यदि हमारे आज्ञाओं को तुम मानोगे, यदि हमारी आज्ञाओं को मानोगे तो हम तुमको आशीष दूँगा, आशीष दूँगा।
मत व्यवस्था विवरण 28 का एक कहता है, यदि तू अपने परमेश्वर यहोवा की सब आज्ञाएँ जो मैं आज तुझे सुनाता हूँ चौकसी से पूरा करने को चित्त लगाकर उसकी सुनो तो तुझे पृथ्वी के सब जातियों में से श्रेष्ठ करेगा। बोलता है कि यदि तुम अपने परमेश्वर का सेवा करना चाहते हो, यदि तुम परमेश्वर को सेवा करते हो और तुम परमेश्वर के संगति में हो, तो परमेश्वर के साथ हो, तो बोलता है कि हम हमारे तू आज्ञाओं को मानते हो तो हम तुमको हर जातियों में से श्रेष्ठ करूंगा। बहुत बार हम सोचते हैं कि हम कितने छोटे हैं, हम कितने निर्बल हैं, हम कितने छोटे हैं, हमारे पास तो कुछ भी नहीं है। लेकिन परमेश्वर है जो वो सिंहासन पर बैठा हुआ है, जो सृष्टि का मालिक है, जो हमको और आपको बनाया है, जो इस संसार में हर चीज देता है, वो हमारा मालिक जो है उस वहां पर बैठा हुआ है जहां पर कोई भी नहीं है। वो वहां से बोल रहा है कि मैं तुमको हर जातियों में से श्रेष्ठ करूंगा, हर जातियों में से श्रेष्ठ करूंगा। लेकिन वो परमेश्वर पर जब हमको भरोसा करने की जरूरत है कि इसमें बोलता है 28 का 7 बोलता है परमेश्वर का कि वह ऐसा करेगा कि तेरे शत्रु जो तुझ पर चढ़ाई करेंगे वे तुझसे हार जाएंगे, वे एक मार्ग से तुझ पर चढ़ाई करेंगे परंतु तेरे सामने से सात मार्ग से होकर भाग जाएंगे। तेरे खेतों में जितने कामों में तू हाथ लगाएगा उन सबों पर यहोवा आशीष देगा। इसलिए जो तेरा, जो देश तेरा प्र-, परमेश्वर यहोवा तुझे देता है उससे उस तुझे आशीष देगा। यदि तू अपने परमेश्वर यहोवा की आज्ञाओं को मानते हुए उनको मार्ग पर चले तो वह अपनी शपथ के अनुसार तुझे अपनी पवित्र प्रजा करके स्थिर रखेगा। यदि हम अपने आप को परमेश्वर पर स्थिर करके चलते हैं, परमेश्वर पर भरोसा रखते हैं, तो हमको हर जातियों में श्रेष्ठ करेगा। बल्कि हम पर हर शत्रु जो हमसे विरोध में है, जब हम पर चढ़ाई करेंगे, चढ़ाई तो एक तरफ से करेंगे लेकिन वो सात तरफ से भाग जाएंगे। बोलता है कि तू जिसमें को हाथ लगाएगा, जिस किसी में हाथ लगाएगा, जहां पर भी हाथ लगाएगा, हम तुमको परमेश्वर के आज्ञा मानने पर बोलता है कि हम अपने शपथ के अनुसार तुझे अपनी पवित्र प्रजा करके स्थिर रखेगा। और पृथ्वी के देश देश के सब लोग यह देखकर तू कि तू यहोवा का कहलाता है, तुझसे डर जाएंगे। भाइयों बहनों, मैं आज आप सबों से निवेदन नहीं करना चाहूंगा कि आज हम सबों को चुनने की जरूरत है, क्योंकि जब तक से हमारा और आपका चुनाव गलत है तो हम परमेश्वर के राज में प्रवेश नहीं कर सकते।
हम जानते हैं कि जब तक से हमारा और आपका चुनाव सही नहीं रहेगा, हम परमेश्वर को देख नहीं सकते। हम जानते हैं कि मेरा और आपका चुनाव जब तक से सही नहीं रहेगा तो हम उस परमेश्वर को बादले से आते हुए देख नहीं सकेंगे। क्योंकि हम सबों को जब चुनाव हम करते हैं तो सही रूप से हम चुनाव करेंगे, तो जब परमेश्वर अपने फरिश्तों के साथ में, अपने लोगों को साथ में जब वो तुरही और बादलों से होकर आएगा, उस समय उसके न्याय, उसके सिंहासन के सामने में हम लोग खड़े होंगे। और हम जब परमेश्वर हमारा न्याय करेगा तो हम उसके सामने में खड़े होकर न्याय से गुजरने पाएँगे। हम जानते हैं यहोशू आज भी नहीं बल्कि उस समय जिस तरह से चैलेंज अपने भाइयों से किया था, इजरायलियों से किया था, उसी तरह से आज भी परमेश्वर चैलेंज कर रहा है। आज यहोशू आज भी बोल रहा है, आज मैं भी चैलेंज कर रहा हूं कि आप किसको चुनना चाहते हैं। आप अपने देवी देवताओं को जो अपने बाप दादा, आपके बाप दादा जो पुरखा पूर्वजों से करते आए हैं, उसको चुनना चाहते हैं कि जो आज परमेश्वर को आप जान गए हैं उसके रास्ते पर चलना चाहते हैं। ये आपका और मेरा चुनाव जो है आज ही करने की जरूरत है। हम नहीं जानते कि परमेश्वर कब आएगा, हम नहीं जानते कि कल क्या होगा, लेकिन आज अभी ये चुनने की जरूरत है कि हम किसकी सेवा करेंगे, हम किधर जाएँगे। परमेश्वर बोलता है कि आप यदि हमको चुनते हैं तो हम आप पर आशीष की वर्षा करूँगा, हम हर श्रेष्ठ, हर जातियों में तुमको श्रेष्ठ करूँगा, हम जहां जहां आप हाथ लगाओगे वहाँ आशीषित करूँगा। परमेश्वर का वचन है, परमेश्वर का वादा है, परमेश्वर का शपथ है हमारे और आपसे। हम जानते हैं कि परमेश्वर ने आपको बहुत आयत से आशीष दी है। हम जानते हैं कि परमेश्वर ने आपको ये भी किया है कि आप परमेश्वर के विषय में जान सकें। हम ये भी जानते हैं कि आपके परिवार में परमेश्वर के आशीष बहुतायत रूप से है। हम जानते हैं कि आप पाप नहीं करते, लेकिन शैतान चाहता है कि हम और आप पाप करें। शैतान चाहता है कि हम लोग परमेश्वर को चुनाव ना करें। शैतान चाहता है कि हम लोग परमेश्वर की आज्ञाओं को ना माने। शैतान चाहता है कि हम सब परमेश्वर की संगति में ना रहें। लेकिन परमेश्वर चाहता है कि हम सब परमेश्वर के साथ रहें। परमेश्वर चाहता है कि हम सब परमेश्वर के साथ रहें। एक बार वचन और मैं पढ़ना चाहूँगा, 28 का 12, यहोवा तेरे लिए अपने आकाश रूपी उत्तम भंडार को खोलकर तेरी भूमि पर समय समय पर मेंह बरसाया करेगा और तेरे सारे कामों पर आशीष देगा, और जो तू बहुतायत जातियों को उधार देगा, परंतु किसी से तुझे उधार लेना ना पड़ेगा। आज हम सब जो है आज इस संसार में हैं और हर तरह के कर्जा, हर तरह के बीमारी, हर तरह के लोभ लालच में हम लोग फंसे हुए हैं। लेकिन परमेश्वर बोलता है कि हम तुम्हारे लिए आकाश रूपी उत्तम भंडार को खोलकर तेरी भूमि पर, तेरे घर पर, तेरे परिवार पर, तेरे घराने पर और हाँ तुम पर भी हम वर्षा करूँगा कि तेरा हर काम जो है आशीष से भर जाएगा, तेरे हर काम सफल होंगे। लेकिन हम आज आप सबसे निवेदन करना चाहते हैं कि जिस तरह से हमारा चुनाव है वो गलत नहीं होना चाहिए। आइए हम सब निर्णय करें, आइए हम सब एक साथ मिलकर निर्णय करें कि हमारा चुनाव जो है परमेश्वर ही सिर्फ होना चाहिए, क्योंकि परमेश्वर जो है हमको और आपको बनाया है। परमेश्वर की तरफ हम जाते हैं तो परमेश्वर हमारे लिए वो जगह तैयार करके रखा है कि जब वो परमेश्वर वो जगह तैयार कर लेगा और जब परमेश्वर बादलों से होकर आएगा तो हम सब उसके साथ जा सकेंगे। परमेश्वर हम सबों को आशीषित करे, सबको जय मसीह। इसी तरह से हमारे इस हिंदी होप चैनल में बने रहें और परमेश्वर आपको आशीष दे कि आप हर तरह के सुसमाचार इस चैनल से पाएं और आप निरंतर आशीषित होते रहें। आमीन। जय मसीह।